नमस्कार दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम पाव भाजी की रेसिपी लेकर आए हैं, जो कि बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो चलिए देखते हैं कि इसको किस तरह से बनाया जाता है। पाव भाजी बनाने के लिए कुछ सब्जियों को पहले हम उबाल कर तैयार करेंगे। एक बाउल हमने यहाँ पर ये गाजर ली है, इनको पैन में डाल दिया है। एक बाउल हमने यहाँ पर ये फूल गोभी ली है काट कर, इसको हमने पैन में डाल दिया है। हमने सभी सब्जियों को थोड़ा बड़ा काट कर तैयार किया है, जिससे कि इन्हें मैश करने में आसानी होगी। एक बाउल हमने यहाँ पर ये आलू लिए हैं काट कर, इनको भी इसमें डाल देते हैं। तीन से चार चम्मच यहाँ पर हमने मटर के दाने लिए हैं, इसको भी इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। अब सभी चीज़ों को आपस में मिलाकर हम इसको उबालने के लिए रख देते हैं। हमें इसको दो सीटी आने तक उबालना है। तो हम कुकर बंद करके इसको उबालने के लिए रख देते हैं। दो सीटी आ चुकी है, स्टीम रिलीज होने पर हम इसको खोलकर देखेंगे। ये देखिए, कुकर की स्टीम रिलीज हो चुकी है। हम इसको मैश कर लेते हैं। सारी सब्जियों को हमें अच्छे से मैश करना है। हम सभी के पास घर में मैशर नहीं होता, इसलिए हम इसे करछी से ही मैश कर रहे हैं। एक पैन को गैस पे गरम करने के लिए रख दिया है। उसमें थोड़ा सा मक्खन डाल देते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पर टमाटर, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं। लगभग 100 ग्राम टमाटर का हमने यहाँ पर पेस्ट बनाया। अब इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर। इनको आपस में चलाते हुए हम थोड़ा सा भून लेते हैं। मसाले में हमने दो चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डाली है। एक चम्मच यहाँ पर pav bhaji masala डाला है। मसाले को थोड़ा भून लेते हैं। मसाले को हमें तेल अलग होने तक भूनना है। मसाला भुन चुका है। इसमें हमने जो सब्जियां मैश करके रखी थी उसको डाल देते हैं। अब हम सब्जी में जितनी भी थिक ग्रेवी हमें रखनी होगी उतना पानी डाल लेंगे। एक कटोरी हम यहाँ पर पानी डाल रहे हैं। सब्जी में उबाल आने के बाद हम सब्जी को पाँच मिनट तक और पकने देंगे। हम इसे सिम गैस पर पकाएंगे। उसके बाद हम इसे धनिया और मक्खन के साथ इसको सर्व करेंगे। तो सब्जी हमारी बनकर तैयार है, इसको सर्व कर लेते हैं। भाजी हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसके साथ खाने के लिए पाव सेक लेते हैं। थोड़ा सा हमने यहाँ पर पैन में मक्खन डाला है। उसके बाद हमने लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा हमने यहाँ पर pav bhaji masala डाला है। मसाले को थोड़ा सा भून लेते हैं। अब हम इसमें बीच में से काट कर पाव रख देंगे।
पाव को थोड़ा सा सेक लेते हैं। पाव को हमें अच्छे से दोनों तरफ से, पहले हम इसे बीच में से सेकेंगे और फिर उसके बाद हमें इसे दोनों तरफ से सेकेंगे। कभी-कभी खाने में कुछ नया सा अलग सा ट्राई करना अच्छा होता है, तो आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसको हम कभी भी खा सकते हैं, चाहे तो हम इसे नाश्ते में बनाएं या फिर खाने में, हम इसे कभी भी बना सकते हैं। वो भी हमारे सिक कर तैयार हैं, तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। भाजी पर हम थोड़ा सा धनिया गार्निश कर देते हैं और इसमें लगाएंगे थोड़ा सा मक्खन और पाव को हम इस तरह से सर्व कर लेते हैं। तो पाव भाजी हमारी बनकर तैयार है। आप रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। इसी तरह की नई नई रेसिपीज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल का बेल आइकन बटन भी दबा दें, जिससे आप सबसे पहले हमारी वीडियो देख पाएँ। नमस्कार, धन्यवाद।